इस लेरी चल नहीं है हलो बहुत सुनर चक्र भी आप सुन रहे थे समानिया रिंकी तिवारी जी के द्वारा एक बात आपने कही है संभू भया आप हमारे कीद में टोक देते हैं ये तर्क नहीं एक कुतर्क है देखिए मैं आपको टोक इसलिए रहा हूँ चुकि आप अच्छी कीरतन का रहा है जो व्यक्ति आपको कुतर्क बताता है गडबड वो है समझ दीजिए आप हमको तर्क दे रहे हैं कहां से कि छपन प्रकार के भोजन दुरियोधन के छोड़ दिये और केले के छिलके खाए मैं वही को पूछ रहा हूँ आपसे जब केले के छिलके खाए तो लिखा खाने वाले का नाम दाने दाने में यो काउन सा दाना है भाई जो आपकी मुख पंक्ति कह रही है लिखा खाने वाले का नाम दाने दाने में तो ये दाना काउन सा है यो राम दाना आए कि साबू दाना आए काई आयो छोड़ो खेर हमको लग रहा है ये बार दाना है इसमें कोई मकसद है नहीं चलिए खेर ठीक है मेरा प्रियोग है बस यहाँ पर कुतरक नहीं है सिर्फ तरक है और मैं आप से ही तरक नहीं करता हूं मैं उनसे भी तरक करता जिन्होंने निखा एकित को चुकि मेरी एक आदत है जब तक मैं संतुष्ट नहीं होता तक मैं तरक करता रहता हूं क्यों? क्योंकि यादनिया रिंगी जी तरक करने से कुछ निकलेगा क्या बात है? इसलिए तरक करना चाहिए कोई चीज लेके चले आए गादिया ये पिसे नहीं है अरे पूछो तो कि भाईया किस भाव से लिखा? क्यों लिखा? अच्छा ऐसा क्यों लिखते होगी हम टोके जाते हैं? खेते लिए बाई आए बहुत बढ़िया गीत हाथ की ओर से आया है अब बड़ा अच्छा गाया है एक बाद बड़ी अच्छे हमारे टीटू भाईया ने गई कि नारायन भाईया क्या हाथ लगाते हो टीटू भाई अब ये बताओ नारायन ने कहुं सा हाथ लगाया तुमारे उसका काम है हाथ लगाना तुलगाएगा अब वो तो हाथ लगाई देता है बड़े बड़ों की लगाती हाओ पाहा है अब ले लड़का है हाथ लगाओ लड़का है ऐसा हो फिर उसका नाम नारायन है देखिए नारायन के तो भाव होते हैं एक नारायन का मतलब ईश्वर नारायन और एक लोग कहते हैं नारायन है ना आपने बहुत बढ़िया कटपीस गाई है समन्य रिंगी जी मेल हो जाई तो जिंदिगी जेल हो जाई है मेल हो गया बाबा बजरंबली को लोग कहते है साधी सुधा नहीं है लेकिन एक घटना मुझे मिली सुनिएगा प्रयास कराओं सिर्फ तो पक्तियों में गीत आपको कह रहा है अरे जबु जबु मियां पीबी में क्या वाद है ये तुबे आल बादें जब जब मियां पीबी में तक्रार होती है मियां मियां अंदर होता है बीबी बाहर सोती है मैं उल्टा चला हूँ इसको इधर उधर न लेना जब आभी का काम है हमको असली गाना थोड़ी गाना है मैं इधर उधर उधर गाऊं गई अब चुकी आप तो बड़े हमसे इस बात का अन्भो आपको ज़्यादा होता कि क्या कहा होता है उस बिसे भी जाला है उस बिसे भी नहीं जाला है यह अपनी अपनी आदत का मामला है मां की कुछ घरों में लडाई होती भी है कुछ में नहीं भी होती है हम लोगों के आल लडाई अगर हो गई तो हम लोग फिकीरतने गाते हैं प्रियास कर आओ गुरु पुत्री भगवान भासकर की पुत्री उनका नाम है सुवर्चला आज भी तीर्थांग उठाइए आपको मिल जाएगा राजिस्थान में खंभंजिले में आज भी मंदिल है बावा पजरंकली और सुवर्चला खिनदीन दो पंकतियों में आपका जवाद दीया रहा हूं सुनिए रहा हूं कि नारी सुवर्चला पजरंकर की अरे नारी सुवर्चला पजरंगी की आदी हो गई अरे प्रह्भुचारी पजरंगी की आदी हो गई पपूया, पपूया, ब्रह्मचारी की सादी हो गई आज तक जितने लोगों ने पढ़ाओगा यही पढ़ाओगा बाबा बजरंगी बाल ब्रमचारी है लेकिन संभूल चल कहरहा है किनारी बजरंगी की वो आदी हो गई आरे आदी हो गई, ब्रमचारी बजरंकी फिर शादी हो गई, स्रमचारी बजरंकी शादी हो गई कि तीनों लोक में देखो ये मुनादी हो गई मुनादी यानी जानकारी सोर कि तीनों लोक में देखो ये मुनादी हो गई कि फीलो लोग में देखो ये मुनादी हो गई पाल प्रमचारी बजरंग की शादी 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 हो गई प्रयास रहे एक गीत बना सुंदर और आप ने गाया है कि इधर जिंदगी का इधर जिंदगी का जनाजा उठेगा उतार उनके हाठों में महती लगेगी दो पंक्तियां सुनाई दे रहा हूं आपने एक बड़े कलाकार प्रतिष्ठिर की इरतनकार सुरगी दादा जवाहर जी की पंक्तियां सुनाई है एक सुरगी की इरतनकार और समनी स्यान तो भानी जी दो पंक्तियां उनकी सुनाई है वो गए भगवान भोले नाथ के दर्वार अब भोले नाथ से कहा उन्होंने कि भोले नाथ अगर तुम हो दाता सबसे बड़े हो तो मुझी से बड़ा कोई भिखारी नहीं है तो अगर तुम हो दाता सबसे बड़े हो तो मुझी से बड़ा कोई भिखारी नहीं है अगर तुम हो पूजा सबसे बड़े हो तो मुझी से बड़ा कोई भिखारी नहीं कुझी जे बड़ा कोई भिखारी नहीं कुझी जे बड़ा कोई भिखारी नहीं सम्ता न करिये आए भोले नानी अरे इस्थिती कम हमारी तुम्हारी नहीं है अगर तुम हो दाता दाता सबसे बड़े हो थोलिये सच्चे दरवार की जये आए उत्तर दे रहाँ भया कहां जा रहा आपपा बाई जी बाई जी